Pashuon Mein यदि आपने दवा भी दे दी, इंजेक्शन भी लगा दिया, फिर भी यदि पशु Jer नहीं गिरा रहा है, यानी Jer नहीं डाल रहा है, तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए। बहुत इस तरह कमेंट्स आते हैं कि सर हमने दवा भी दे दी, इंजेक्शन भी जो Jer गिराने के आते हैं वह भी लगवा दिए, फिर भी हमारा पशु Jer नहीं डाल रहा है। तो उस स्थिति में आपको क्या सलाह दूंगा मैं, वह यदि आप अपनाएंगे तभी आप अपनी गाय भैंस को बचा सकते हैं, वरना इस तरह के केस में आप अपनी गाय भैंस को की नुकसान भी पहुंचा सकते हैं। शॉर्ट में बताऊंगा, तो वीडियो को स्किप करके देखना, पूरा देखना। चैनल पर नए जुड़े हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। पता है कि चैनल पर भी सही जानकारी के साथ वीडियो दी जाती है। यदि आपकी गाय भैंस यदि जिस प्रकार से यदि Jer नहीं डाल रही है, समय ज़्यादा निकल चुका, दवा भी दे दी, यूट्राइन क्लीनर जो आते हैं दवा Jer डालने वाली दवा दे दी, फिर इंजेक्शन भी यदि आपने लगवा दिया, फिर भी यदि पशु Jer नहीं डाल रहा है, समय निकल चुका है, एक आपको लग रहा है कि 12 से 24 घंटे का समय निकल चुका, फिर आपके पशु में क्या होता है कि दिक्कत पैदा होना स्टार्ट हो जाती है। यदि आप उस स्थिति में यदि पशु की Jer यदि आप प्रॉपर यदि बाहर नहीं निकालते हैं तो पशु में क्या दिक्कत हो सकती है। पशु में वेजाइनल इन्फेक्शन हो सकता है, पायोमेट्रा की शिकायत हो सकती है, साथ साथ Jer से इस तरह की दिक्कत हो सकती है कि इतना बड़ा इन्फेक्शन हो सकता है कि पशु में टिटनस की भी शिकायत बन सकती है, यानी टिटनस भी हो सकता है और पशु की मौत भी हो सकती है। बहुत इस तरह केस देखें, कई इस तरह के जो पशुपालक हैं कि वो Jer निकलवाना नहीं चाहते, वेटरनरियन से हाथ नहीं करवाना चाहते, तो उस स्थिति में पशुओं की डेथ भी हो जाती है। और कई इस तरह के जो पशुपालक हैं, कई इस तरह के वेटरनरी अनभिज्ञ से जिन्हें प्रॉपर नॉलेज नहीं होता Jer निकालने का, उनसे Jer निकलवाते हैं, तो उसके बाद में भी पशु में टिटनस जैसे रोग हो जाते हैं, इन्फेक्शन हो जाता है, उसके बाद में भी डेथ हो जाती है। तो पशुपालक की हम कैसे गलती माने, क्योंकि उनके साथ कई बार तो इस तरह की चोट बन जाती है कि जब वेटरनरियन हाथ से Jer निकालता है तो उसके बाद में इन्फेक्शन हो जाता है, तो दिक्कत पैदा हो सकती है। और कई इस तरह की दिक्कतें यदि Jer नहीं निकलवाते हैं तो इन्फेक्शन हो जाता है, तो दिक्कत हो जाती है। तो इसके लिए एक ही सॉल्यूशन मैं बताता हूँ, आप अच्छे वेटरनरियन की सलाह लें जिन्हें प्रॉपर नॉलेज हो, कई दिनों का एक्सपीरियंस हो। इस तरह के केस के अंदर आप उन्हीं का ही ए, उन्हीं से बुलवाएं और उनसे आप उनके हाथ से Jer निकलवाएं, कोई दिक्कत नहीं है। हम फील्ड के अंदर न जाने कितने पशुओं की Jer निकलवाते हैं, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता। यदि आप अच्छा ट्रीटमेंट करेंगे, अच्छा इंजेक्शन देंगे और अच्छी सावधानी रखेंगे यदि आप Jer निकालते समय, तो कोई भी दिक्कत पशु में नहीं होगी। पशु आपका सेफ रहेगा, नहीं पशु में किसी भी तरह का इन्फेक्शन होगा और नहीं पशु में कोई दिक्कत होगी। तो इसके लिए उपाय एक ही है, आप अच्छे वेटरनेरियन की सलाह लें और उससे हाथ से Jer निकलवाएं, कोई दिक्कत नहीं होगी। और जब यदि वेटरनेरियन अच्छा होगा, हाथ से Jer निकलेगा, तो साथ में अच्छे इंजेक्शन और दवा का प्रयोग करेगा, जिससे कि पशु में किसी भी तरह का कोई इन्फेक्शन भी नहीं होगा, पशु सेफ भी रहेगा और पशु में किसी भी तरह की दिक्कत नहीं होगी। वरना पशु में दिक्कत है, दूध की मात्रा कम होना, इन्फेक्शन होना, इनफर्टिलिटी में चला जाना, पशुओं को हीट में नहीं आना, बार बार रिपीट होना, बहुत तरह की दिक्कत हो सकती है। तो इसका उपाय एक ही है, दवा से नहीं हो रही है तो हाथ से निकलवाएं। यदि आपको अपनी गाय भैंस को सेफ रखना चाहते हैं, हाथ से भी उनसे पैसे आपके थोड़े बहुत ज़्यादा लग जाएं, लेकिन बेटर रिजल्ट और बेटर दवा जो जे निकाल रहे हैं उस समय यदि दें, जे निकालने वाली दवा अंदर डालें, इंजेक्शन लगाएं, टीटी के अदर जो इन्फेक्शन के इंजेक्शन है वह लगवाएं, जिससे कि पशु में कोई दिक्कत देखने को न मिले, तभी आप अपने पशुओं को सेफ रख सकते हैं। अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे और दिमाग के अंदर किसी भी आप एक से दूसरे पशुपालक की भी इस तरह से न माने कि यदि हाथ से जे निकालेंगे तो पशु में दिक्कत हो जाएगी, कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। यदि अच्छा वेटरनेरियन यदि है तो। बहुत इस तरह के जो पशुपालक हैं जो हाथ से जे निकलवाते हैं और उनके पशु सेफ रहते हैं और दवा देनी पड़ती है, आप पशु को सेफ रख सकते हैं। और यदि अंदर जे रह गई, अंदर रह गई तो उसमें और भी दिक्कत पैदा कर सकती है, जो मैंने आपको बताया। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक वेटरनरी है उनके साथ शेयर करें। इसी तरह की वीडियो आपको चैनल पर नॉलेज भरी ऐसे मिलते रहेंगे। इसी तरह से वीडियो देखते रहें। Thanks, धन्यवाद।